नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपको पहुत ही खुबसूरत सा स्वेटर का डिजान बनाने के लिए बताऊंगी तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं सब्सक्राइब कर लिजे और पास दे हुई घंटी को दबा दीजे तो चलिए हम सुरू करते हैं सबसे पहले आप अपनी सलाई पर अपनी स्वेटर के अनुसार फंदा डाल लिजे फंदा आप चार के मल्टि प्लस पे डालिए और तीन फंदा लाष्ट में एक्स्ट्रा डाल दीजे उसके बाद बॉर्डर बना लिजे जिस तरह का आपको बॉर्डर बनाना हो उसके बाद ये डिजाइन सुरू कीजे तो फर्स्ट रोर राइट साइड देखिए पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे या बना लेंगे एक फंदा को slip कर लेंगे इस तरह देखिए फिर एक फंदा पे तीन फंदा बनाएंगे एक हो गया फिर उसी में ऐसे एक बनाए दो और फिर उसी पे एक सीधा बना दिये तीन तो एक फंदा पे तीन फंदा बना लेंगे फिर दो फंदा सीधा बनाएंगे तो देखिए ये चार फंदा का डिजाइन हो गया इसी चार फंदा को हम पूरे सलाई में रिपीट करेंगे पहला फंदा को उतार लेंगे दूसरा फंदा पे एक फंदा पे तीन फंदा बनाएंगे देखिए और फिर तीसरा फंदा और चौथा फंदा को सीधा बूल लेंगे तो चार फंदा हो गया फिर देखिए एक फंदा उतार लेंगे एक फंदा पे तीन फंदा बनाएंगे और फिर दो फंदा सीधा बना लेंगे फिर एक फंदा को उतार लेंगे इसको बिना बुने उतारेंगे फिर लाश्ट के फंदा को सीधा बना लेंगे तो देखिए हम पूरी सलाई बना लिये हैं और अब हम बनाएंगे उल्टा के तरब से उल्टा के तरब से देखिए एक फंदा को उल्टा से उतार लेंगे और एक दो तीन तीन फंदा हम उल्टा बनाएंगे यहां पर तीन फंदा उल्टा और एक फंदा पे जो तीन फंदा बनाया हैं इसको हम बिना बुने उतार लेंगे इसको बुनेंगे नहीं फिर तीन फंदा उल्टा बनाएंगे और फिर तीन फंदा उल्टा हो गया और तीन फंदा को जो एक फंदा पर बनाए थे उसको उतार लेंगे फिर तीन फंदा उल्टा बनाएंगे इस तरह से हम पूरी सलाई में बनाएंगे तीन फंदा उल्टा बनाएंगे और एक फंदा में जो तीन फंदा था इसको उतार लेंगे देखे लाश्ट में एक दो फंदा उल्टा हो जाएगा तो देखे यहाँ पर हम पूरी सलाई बना लिये हैं और अब हम बनाएंगे सीधा के तरब से तो सीधा के तरब से देखिए, पहला फंदा को उतार लेंगे, एक फंदा को इस तरह से सिलिप करेंगे और ये जो तीन फंदा बनाए हैं एक फंदा पे, उसको हम इस दो फंदा के पीछे ले जाएंगे तो हम इस दो फंदा को पीछे से ऐसे सलाई पे चड़ा लेंगे और जो ये सीधा का फंदा तीन फंदा जो है इसको हम बीच से ऐसे डालके एक फंदा सीधा बना देंगे तो देखे इस तरह बन जाएगा फिर उसी तरह पहला फंदा को उतार लेंगे और इस फंदा को तीन वाला फंदा को पीछे ले जाएंगे और इस दो फंदा को सीधा वला फंदा को आगे लाएंगे तो इस तरह से हम इसको बदल देंगे और दो फंदा को आगे ला करके सीधा बनाएंगे अब ये तीन फंदा जो है इसको बीच से ऐसे डाल करके सीधा बुन लेंगे फिर देखे इसी तरह से हम पूरी सलाई में बनाएंगे पहला फंदा को उतार लेंगे और दो फंदा को जो सीधा वाला है इसको हम पीछे से ऐसे आगे लाएंगे और तीन वाला फंदा को पीछे ले जाएंगे और इस दो फंदा को सीधा बना देंगे फिर तीन वाला फंदा को बीच से ऐसे डाल करके सीधा बुन देंगे फिर एक फंदा को उतार लेंगे, इसको बुनेंगे नहीं लाश्ट वाला फंदा को सीधा बुन लेंगे तो देखें यहां पर हम पूरी सलाई बना लिये हैं और अब हम बनाएंगे उल्टा के तरब से उल्टा के तरब से देखिए पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा उल्टा बून करके कम्प्लीट करेंगे तो हम पूरी सलाई उल्टा बनाएंगे बहुत ही आसान सा डिजाइन है देखने में बहुत ही खुबसूरत लगेगा तो देखे हम यहाँ पर पूरी सलाई उल्टा बना लिये हैं और अब हम तो देखे यह हमारा डिजाइन कंपलीट हो गया है और अब हम इसी को पूरी सलाई में रिपीट करते जाएं तो हम थोड़े सा repeat करके दिखाते हैं तो देखें हम यहाँ पर थोड़े सा repeat कर लिये हैं तो दोस्तो आपको मेरा यह sweater का design कैसा लगा? कॉमेंट करके बताएं अगर आपको मेरा यह sweater का design पसंद आया हो तो लाइक करें और धिर सारा शेयर करें पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ठैंक यू